sargam kya hai? दोस्तों, आपने ये शब्द कई बार सुना होगा और संगीत में ये बड़ा महत्वपूर्ण शब्द है कि आखिर सरगम क्या चीज़ है। तो चलिए, सरगम से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, हारमोनियम में जो सप्तक शब्द भी आपने सुना होगा, सप्तक क्या है। सप्तक के एक स्वरों का समूह होता है। हारमोनियम में सिंपली 2.5 सप्तक या 3 सप्तक होते हैं। जैसे इस वाले हारमोनियम में 3 सप्तक हैं। <clears throat> यहाँ से लेकर के इसको काली एक बोलते हैं, यहाँ तक एक सप्तक हो गया, और इस काली एक से यहाँ तक दूसरा सप्तक हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तीसरा सप्तक हो गया। अब आप सोचेंगे ये 3 सप्तक हैं तो इनके नाम क्या है। ये चूंकि नीचे वाला सप्तक है इसीलिए इसको बोलते हैं मंद्र सप्तक, क्योंकि इस सप्तक में जो आवाज़ निकलती है वो बहुत भारी होती, मोटी होती। जैसे ही हम नीचे बढ़ते जाते हैं, यहाँ से जैसे ही नीचे बढ़ेंगे आवाज़ भारी होती जाएगी, ये मोटी होती जाएगी। और जब यहाँ से यहाँ तक ये जो स्वर हैं इनमें आवाज़ मीडियम होती है, मध्यम होती है, इसलिए इसको बोलते हैं मध्य सप्तक। साधारणतः इसी सप्तक पर गीत गाए जाते हैं। और ये जो आखिरी है इसको बोलते हैं तार सप्तक। सिंपली गीत यहाँ से लेकर के तार सप्तक के कुछ स्वरों तक जाता है। और जब फीमेल किसी गीत को गाती हैं तो वो तार सप्तक में गाती हैं क्योंकि उनकी आवाज़ पतली होती है। तो सप्तक का जो स्वर है, समान स्वर जो है, उनकी आवाज़ मिलती जुलती रहती है। जैसे ये आवाज़ और ये आवाज़, अगर हम दोनों को मिक्सअप करें तो ये देखिए आवाज़ बिल्कुल एक जैसी लगती है। इसी तरह इसको और इसको एक जैसी आवाज़ है, इसी तरह इसको और इसको एक जैसी आवाज़ है। तो सप्तक का जो हर एक स्वर है, संगत स्वर की आवाज़ मिलती जुलती रहती है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि सरगम क्या है। सरगम को हम उसी तरह से समझ सकते हैं कि जैसे किसी भी भाषा को पढ़ने के लिए अल्फ़ाबेट की आवश्यकता होती है, बगैर अल्फ़ाबेट के हम किसी भाषा को पढ़ नहीं सकते, लिख नहीं सकते। इसी तरह से संगीत में सरगम संगीत सीखने की पहली सीढ़ी है। मैंने एक वीडियो बनाया था और कल ही उसको अपलोड किया था, जिसमें मैंने ये बताया था कि बगैर सरगम के हम हारमोनियम पे गीत बजाना कैसे सीख सकते हैं।
वो बिल्कुल सत्य बात है। बिना सरगम सीखे भी हम हारमोनियम बजाना सीख सकते हैं, बशर्ते कि हमें स्वरों का ज्ञान होना चाहिए। स्वरों की तारतम्य है, जब वो हमारे दिमाग में फिट हो जाता है तो हमको सरगम सीखने की आवश्यकता नहीं होती। किंतु जहाँ तक संगीत का संबंध सीखने से है तो उसमें <clears throat> सरगम पहली सीढ़ी होती है। तो <clears throat> जैसे सरगम में सा, रा, गा, मा, इन चार अक्षरों से मिलकर के सरगम बना है। सरगम में 7 स्वर होते हैं। 7 स्वर कौन कौन से होते हैं मैं आपको बताता हूँ। ये जैसे सा, सा, पर एक स्वर छोड़ के जो अगला स्वर होगा उसको बोलेंगे रे, रे। फिर एक स्वर छोड़ के अगला है उसको बोलेंगे गा, गा। और गा के जस्ट बाद वाला स्वर मा, मा। इन्हीं चार स्वरों के नाम पे इसको सरगम बोलते हैं। इसके आगे वाला जो स्वर होता है, एक स्वर छोड़ के जो आगे वाला स्वर है उसको बोलेंगे पा, पा। फिर एक स्वर छोड़ के अगला स्वर जो है उसको बोलेंगे धा, धा। एक स्वर छोड़ के अगला स्वर नी, नी। इस तरह से 7 स्वर हो गए, सा, रे, गा, मा, पा, दा, नी। और जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो ये फिर से सा आ जाएगा, सा। किंतु ये तार सप्तक का हमने मध्य सप्तक के सा से प्रारंभ किया और जो अगला सा होगा वो होगा तार सप्तक का सा। तो इसी को हम बोलते हैं सरगम। किसी भी संगीत को सीखने के लिए हमें इंस्ट्रूमेंट अगर प्ले करना है तो ये संगीत की पहली इकाई है सरगम। जा रे गा मा पा गा नी सा। जब हम नीचे से लेकर के आगे बढ़ते हैं तो इसको बोलते हैं आरोह। आरोह मतलब चढ़ना। और जब पुनः वापस आते हैं तो उसको बोलते हैं अवरोह, यानी उतरना, नीचे की ओर आना। सा रे गा मा पा दा नी सा सा नी ध पा मा ग रे सा। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न जरूर खड़ा हो रहा होगा कि जब ये सात स्वर ही सरगम कहलाते हैं तो इनके बीच में आने वाले जो स्वर हैं इनका क्या उपयोग है? तो वास्तव में जो मेन स्वर है वो यही होते हैं, लेकिन ये जो इनके बीच में जो स्वर आते हैं, जैसे ये सा है, ये रे है, तो ये जो बीच वाला स्वर है ये चूंकि रे के नीचे है इसलिए इसको हम बोलते हैं कोमल रे। इसी तरह सा रे गा, ये गा है, इसके नीचे वाले को बोलेंगे कोमल गा। लेकिन गा के जस्ट बाद वाला जो स्वर है उसको बोलते हैं माँ। तो अब कोमल माँ तो हो नहीं सकता, इसलिए इसके बाद वाला जो स्वर है उसको बोलते हैं तीव्र माँ। पा ना तो कोमल होता है और ना तीव्र होता है। इसी प्रकार से सा ना कोमल होता है ना तीव्र होता है। किसी भी सप्तक में सा और पा ये दो स्वर अचल माने जाते हैं। अचल का अर्थ यही है कि ना तो वो तीव्र होते हैं और ना ही कोमल होते हैं। तो जब ये पा कोमल नहीं होता है, अर्थात इसको हम कोमल पा नहीं बोलेंगे, तो ये माँ के बाद स्वर आता है, चूंकि माँ के बाद आता है इसलिए इसको ऊपर होने से इसको तीव्र माँ बोलते हैं। अब पा के बाद आता है धा, तो इसको हम तीव्र पा नहीं बोल सकते क्योंकि पा अचल है। धा के नीचे होने के कारण इसको हम बोलते हैं कोमल धा। इसके बाद एक स्वर छोड़ के अगला स्वर है नी, तो उसके नीचे वाले स्वर को हम बोलेंगे कोमल नी। उसके बाद फिर से सा आ जाता है। तो संक्षेप में मैं आपको बता दूं कि जो शुद्ध स्वर है वो माने जाते हैं सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। कोमल स्वर कौन कौन से होते हैं? रे, गा, धा, नी। सभी के सा और पा को छोड़ के सभी के स्वर कोमल स्वर भी होते हैं, किंतु सिर्फ माँ अपवाद है। माँ कोमल नहीं होता, माँ तीव्र होता है। इस स्वर का हमको ध्यान रखना कि ये तीव्र माँ है और बाकी सभी शुद्ध स्वरों के नीचे वाले स्वर कोमल स्वर कहलाते हैं। तो लीजिए, आज मैंने आपको सरगम और सरगम के अलावा जो भी स्वर हैं उनको हम किस नाम से पुकारते हैं वो मैंने आपको बताया।
आप लोग <clears throat> video देखें और वीडियो पर अपने कमेंट्स अवश्य करें ताकि मैं समझ सकूं कि आप मेरे वीडियो से कितना सीख पा रहे हैं, कितना उसको पसंद कर पा रहे हैं। और यार आपके कमेंट्स ही तो हमारी ताकत होते हैं। अगर कमेंट्स आप नहीं देंगे तो आगे हम किस प्रकार से वीडियो बनाएं ये समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आप लोग वीडियो देखें लेकिन कमेंट्स अपना ज़रूर दें। यही आप लोगों से गुजारिश है। अगले वीडियो में इसके आगे की बात। धन्यवाद।